हे गाइस Nida side और आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ ग्लैमरस लुक जो आप किसी भी ब्राइड के और अपने भी कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। पहले मैं करूँगी आई मेकअप क्योंकि बेस आज थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से करने वाली हूँ तो कीप वॉचिंग। जैसे कि आप मेरा लुक देख रहे हैं, बहुत ही प्रेटी लग रहा है। सबसे पहले हमेशा की तरह मैं लगा रही हूँ आई कंसीलर, आपको भी कंसीलर यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ वाइट कंसीलर लगा रही हूँ। आईब्रोज़ मैंने पहले ही बना ली थी क्योंकि आईब्रो अगर आप पहले बना लेते हैं तो वो ज़्यादा ईजी रहता है और गाइस आईब्रो ही आई मेकअप को एक अलग लुक देता है। हमेशा आईब्रो को बहुत अच्छे से बनाएं। अब मैं लगा रही हूँ ट्रांजिशन शेड। ट्रांजिशन शेड मैंने लाइट शेड लिया है, एकदम ऑरेंज। और मैंने ब्राउन फैमिली से ही ट्रांजिशन शेड को लिया है। आपको भी सेम ऐसे ही करना है और इसको अच्छे से ब्लेंड करना है। ध्यान रहे अंदर की साइड आपको इसको ब्लेंड नहीं करना है बहुत ज़्यादा। अब मैं ले रही हूँ मरून शेड, थोड़ा सा क्रीज को डेप्थ देने के लिए मैंने इसको यूज़ किया है क्योंकि मैंने जो भी लुक क्रिएट किया है आपने देखा फर्स्ट में, वो थोड़ा सा ग्लैमरस है। तो अब मैं यहाँ पे इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे मैं ले रही हूँ ब्लैक जेल लाइनर जो बहुत ही अच्छे से आपको लगाना है और इसको जल्दी ही आपको ब्लेंड करना है। आप हो सके तो एक ही आईज का ही करिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है और जल्दी ही करना है क्योंकि ये चिपक जाएगा तो मेरे हटेगा भी नहीं और ब्लेंड भी नहीं होने वाला है। तो मैंने दोनों आइज़ को कवर कर लिया है। अब मैं ले रही हूँ मरून शेड और इसी जेल लाइनर पर लगा रही हूँ क्योंकि मुझे बहुत ही ग्लैमरस लुक देना है। सो मैंने इसको क्या करा है, मरून शेड से कवर कर लिया है और दोनों आईज़ मेरी कवर हो गई हैं। अब मैं ले रही हूँ एक गोल्डन शिमर, ये बहुत ही अच्छा है, मेरा फेवरेट है। तो मैंने यहाँ पे गोल्डन शिमर ले लिया है और मैं इसको अच्छे से पूरी आईलिड पे लगा रही हूँ। उसके बाद मैंने इन दोनों आईज़ को कवर कर लिया है अच्छे से। अब मैं ले रही हूँ कलर पॉप का प्रेस ग्लिटर, ये बहुत ही अमेजिंग है। मैं यहाँ पे फिंगर की हेल्प से ही इसको लगाऊंगी क्योंकि ये लगता नहीं है ब्रश से ज़्यादा। तो मैंने यहाँ पे लगा लिया है ताकि आईज़ और पॉप आउट लगे। अब मैं अपने फेस पे आती हूँ और फेस को अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। उसके बाद लगा रही हूँ मॉइस्चराइज़र और उसके बाद इस ब्रश से मैं मॉइस्चराइज़र को अच्छे से अपने फेस पे लगा रही हूँ। आप कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छे से आपको मॉइस्चराइज़ करना है अपनी स्किन। देन मैं लगा रही हूँ प्राइमर और उसके बाद मैं लगाऊंगी कलर करेक्टर। अब यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है कलर करेक्टर मैं कैसे लगा रही हूँ। मैंने यहाँ पे डायरेक्टली ऑरेंज नहीं, दो शेड को मिक्स करके ही कलर करेक्टर लगाया है। जहाँ पे मेरा पिगमेंटेशन है वहाँ पे। फिर मैं इसको अच्छे से ब्लेंड करूँगी, ओवर ब्लेंड नहीं करना है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे मैं ले रही हूँ इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए क्रीम फाउंडेशन। तो मैंने यहाँ पे क्रीम फाउंडेशन की बहुत ही कम फाउंडेशन लगाया है। यहाँ पे इसको न्यूट्रलाइज भी करना है मुझे और मुझे एक अच्छा सा बेस देना है क्योंकि मैं यूज़ कर रही हूँ Huda foundation.
अब मैंने एक लिक्विड Huda foundation लिया है और इसको लगा रही हूँ। ये बहुत ही फ्लॉलेस बेस बना था। मैं खुद हैरान हो गई थी कि इतना अच्छा बेस बना है, क्योंकि बिल्कुल ड्राई नहीं लग रहा था। ऑलरेडी मैंने क्रीम बेस यूज़ किया था। मेरा बेस बहुत अमेजिंग लग रहा था। अब हल्के हाथों से आपको ब्लेंड करना है। बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो गया था ये, क्योंकि Huda बहुत ड्राई होता है तो आपको ये हमेशा ध्यान रखना है। ड्राई स्किन पे आप अगर यूज़ कर रहे हो तो डायरेक्टली इसको ऐसे यूज़ नहीं करना है। कुछ टेक्निक्स होती हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। सो मैंने बेस तैयार कर लिया है। मैं लगा रही हूँ ब्लशर। मैंने इसी ब्रश से ब्लशर लगा लिया था और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था यहाँ पे। ओवर ब्लश नहीं हुआ है क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी ब्लेंड कर लिया था। तो आप आगे देखेंगे मैंने ब्लेंड कर लिया है ब्यूटी ब्लेंडर से। सो, जैसे कि आप देख रहे हैं पूरा ब्लशर मेरा ब्लेंड हो गया है, बहुत प्यारा लग रहा है। मैं करूँगी नोज़ कॉन्टोरिंग। मैंने नोज़ कॉन्टोरिंग के लिए कंसीलर लिया है और थोड़ा सा डार्क, तो मैं इसको अच्छे से फ्लैट ब्रश से नोज़ कॉन्टोर कर रही हूँ। फिर इसको हल्के हल्के से नीचे की तरफ ब्लेंड कर रही हूँ। उसके बाद मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसको नेचुरल लुक दे रही हूँ। Then मैं करूँगी अपनी कॉन्टोरिंग और बहुत ही हल्के हाथों से आपको कॉन्टोरिंग करनी है और बहुत ही सही टेक्निक से आपको कॉन्टोरिंग करनी है। Then मैं इसको ब्लेंड कर लिया है। अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पे कंसीलर, थोड़ा सा अपने आईज़ को हाईलाइट करने के लिए। यहाँ पे मैंने कंसीलर यूज़ किया है। जो भी हाईलाइटिंग पॉइंट्स होते हैं वहाँ पे मैंने इस कंसीलर यूज़ करके ब्लेंड कर दिया है बहुत प्रॉपरली। अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पे powder, यानी कि मैं कर रही हूँ सेट अपने मेकअप को बहुत अच्छे से और आई बेकिंग भी मैं करूँगी अभी। तो मैंने यहाँ पे powder लगा लिया है। अब मैं बेकिंग कर रही हूँ। उसके बाद मैं आती हूँ अपने लोअर लैश पे। मैंने वही सेम शेडो उठा के अपने लोअर लैश पे लगाया है और इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड करी हूँ। पहले मैंने ब्राउन शेड लिया है, उसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी ब्लैक शेड। तो मैंने यहाँ पे ब्लैक शेड से भी इसको कर लिया है। मैं लगा रही हूँ यहाँ पे वाइट लाइनर और मैंने यहाँ पे डबल विंग लाइनर क्रिएट किया है ब्लैक एंड वाइट से। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा ब्रश था, मुझे बहुत अच्छा लगा और इससे बहुत ईजिली हो गया। तो मुझे इसके ब्रशेस काफ़ी अच्छे लगे कुछ कुछ। अब मैं यहाँ पे लगा रही हूँ काजल, उसी ब्रश से मैंने काजल लगा लिया है और मेरा आई मेकअप कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डस्ट ऑफ कर लिया है। अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पे ब्लश, क्योंकि blush I really love it. तो मैंने ब्लश लगा लिया है। यहाँ पे कॉन्टोर कर रही हूँ, मतलब कि मैं यहाँ पर ब्रॉन्जिंग कर रही हूँ। तो अच्छे से आपको ब्रॉन्जिंग करना है। हाईलाइटर जैसे मैं लगा रही हूँ आपको सेम वैसे ही लगाना है। अब मैं यहाँ पे मेकअप को फिक्स कर रही हूँ और उसके बाद मैं करूँगी लिप लाइन।
मैं lipstick कैसे लगा रही हूँ। मैंने यहाँ पे कॉन्टोर शेड लिया है और इसको ओवर लाइन किया है उसी शेड से। मैंने कोई लिप लाइनर नहीं लिया है, मैंने कॉन्टोर किया है अपना लिप्स और मैं यहाँ पे ओवर लाइन कर रही हूँ क्योंकि मुझे lipstick थोड़ी सी you know glamorous वाली दिखानी थी। तो मैंने यहाँ पे ओवर लाइन कर लिया है। उसके बाद मैंने दो शेड को मिक्स करके ही lipstick लगाई है। तो मैंने यहाँ पे दोनों शेड्स मिक्स कर लिए हैं, मरून एंड रेड। और अब मैं लगा रही हूँ lipstick. तो आप शेड्स देख सकते हैं कैसा है। तो ये मेरा शेड है, मैंने मरून और रेड को मिक्स करके ही इसी लाइन के ऊपर मैंने lipstick लगाई है जो बहुत ही अमेजिंग लग रही थी। ये मेकअप सिर्फ कैमरे पे नहीं, सामने से भी बहुत अच्छा लग रहा था, पैची नहीं लग रहा था, ओवर भी नहीं लग रहा था और बहुत ही अमेजिंग लग रहा था। मतलब मैं खुद शॉक्ड हो गई थी कि अरे यार कितना अच्छा मेकअप कर लिया आज मैंने। और Huda से मेकअप करना is like you know बहुत बड़ा टास्क होता है, क्योंकि Huda से आप भी कर सकते हैं, लेकिन आ, हम लोग को पता होता है कैसे करना है, तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं, बेस को रेडी कर सकते हैं, बेस आपका बहुत अमेजिंग बनेगा। तो ये है मेरा फाइनल लुक जो आप देख रहे हैं, ये बहुत ही अमेजिंग था। I hope आपको समझ आई होगी video. So I hope you like this video. Bye bye.